Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं nerolac paint के बारे में। ये स्टॉक को मैंने लॉन्ग टर्म के लिए लिया है। तो ये कंपनी का बिजनेस कैसा है, फंडामेंटल कैसे है, सभी चीज़ें हम ये वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं। तो वीडियो एंड तक देखो और वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना। तो सबसे पहले इसका वेबसाइट देख लेते हैं। तो nerolac paint, ये nerolac कंपनी का क्या बिजनेस है ये मेजोरिटी लोगों को पता है। तो ये कंपनी पेंट इंडस्ट्री में है, यहाँ पर देख सकते हो। तो इनके अलग-अलग यहाँ पर पेंट्स की जो भी खासियत है, फीचर्स है, यहाँ पर आपको नज़र आ जाएंगे। ठीक है, तो हर एक पेंट के बारे में कुछ ना कुछ उसमें यहाँ पर आपको डिफरेंस नज़र आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हो इनके किस टाइप के है और कैसे कलर, यहाँ पर कलर्स को भी अलग-अलग नाम है। यहाँ पर देख सकते हो पिकल है, चटनी है, ऑयल है, हल्दी है, टी है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आप देख सकते हो। तो और इनके ब्रांड एम्बेसडर देखो, ये पेंट, पेंट की बदबू नहीं आती है यहाँ पर, नो पेंट की बदबू, ओनली कश्मीर का एहसास। यहाँ पर ये इनका टैगलाइन है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, चमक पे ना आए क्रैक, ओनली nerolac. तो ये सारे यहाँ पर देख सकते हो। अब वॉल्स रहे साफ और सेफ, यहाँ पर एक बार पोंछ दिया तो हो जाएगा, अगर बच्चे लोग कुछ ख़राब कर देते तो। यहाँ पर ये इस तरीके के उनके खासियत है पेंट्स की। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई हुई है और ये कंपनी कैसी है यहाँ पर ये आपको नज़र आएगा। तो पेंट्स में मेरे पास दो कंपनी हुई है, इसके पहले एशियन पेंट का भी मैंने वीडियो डाला हुआ है और ये भी कब लिया है इसके बारे में टेलीग्राम पे सबसे पहले अपडेट आया है कि ये स्टॉक को मैंने कब बाय किया है। वीडियोस बनाने में टाइम लगता है, जिस तरीके से मुझे टाइम मिले उस हिसाब से मैं वीडियोस बनाता हूँ। तो ये वीडियो आने में टाइम लगा है, लेकिन ऑलरेडी देखो कब लिया था उसका अपडेट टेलीग्राम चैनल पे होता ही है। और जो कुछ भी किसी भी शेयर में कुछ भी अपडेट आता है वो सबसे पहले टेलीग्राम पे ही मैं बताऊंगा। ठीक है, बाय कर रहा हूँ, सेल कर रहा हूँ, जो भी करता हूँ तो उस पर सबसे पहले आ, आ जाता है, क्योंकि वो ईजी होता है, कन्वीनियंट होता है, वीडियो बनाने में टाइम जाता है। ठीक है, और यहाँ पर अगर देखेंगे तो nerolac paint का शेयर अभी कितने भाव पे मिल रहा है, ठीक है, तो इसके फंडामेंटल देख लो। तो अभी ये स्टॉक मिल रहा है आपको तीन सौ तीस रुपये का, तो अच्छा ही है। nerolac paint का तीन सौ तीस रुपये का है, टू फोर्टी सेवन का लो रह चुका है, थ्री फिफ्टी फोर का हाई रह चुका है, छब्बीस हज़ार सात सौ पाँच करोड़ का इसका मार्केट कैपिटल है। और अगर हम देखेंगे पी थोड़ा सा महंगा ही है, फोर्टी फोर का है।
और आरओसी और आरओई ये चौदह प्रतिशत और दस प्रतिशत के हैं, तो लगभग ठीक है, ज़्यादा भी हाई भी नहीं है, कम नहीं है और ज़्यादा कम भी नहीं है, ठीक है। तो एवरेज है। बुक वैल्यू कम है इसका, डिविडेंड थोड़ा बहुत देती है और फेस वैल्यू एक का है। और अगर हम एक साल में देखेंगे, एक साल में ये शेयर बढ़ा है थोड़ा, ठीक है, तो ऊपर की तरफ ही है थोड़ा। और अगर हम देखेंगे तीन साल में तो तीन साल में डाउन में है, ठीक है, ऊपर से ये नीचे की तरफ आया है स्टॉक। तो यहाँ पर देखेंगे तो हाई क्या था, तो इसका हाई चार सौ चौंतीस रुपये का इसका हाई था और वहाँ से ये गिरा है। पाँच साल में भी देखेंगे तो वही है उसका हाई। और यहाँ पर अगर हम देखेंगे ये 2018 से 321 से अभी ये भाव इसका देख लो, वही सेम भाव पे आया है अभी, ठीक है, आसपास के भाव पे अभी नज़र आया है। और 2014 में ये स्टॉक देखो सेवेंटी फाइव रुपीज़ का था, आज उसने अच्छे रिटर्न देके ये काफ़ी ऊपर आ गया है, ठीक है। और अगर मैक्स की बात करेंगे तो ये स्टॉक देखो बीस रुपये का एक टाइम पे हुआ करता था, बीस रुपये से ये स्टॉक काफ़ी ग्रो हुआ है। और अगर पॉजिटिव इसमें चीज़ें देखेंगे तो इसका ये कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, यानी लोन काफ़ी कम है या फिर कंपनी पर लोन ना भी हो सकता है, हम आगे देखेंगे वो चीज़। और ये डिविडेंड भी हेल्दी डिविडेंड देती है, फोर्टी परसेंट का डिविडेंड दे रही है कंपनी, ठीक है। और डिविडेंड अमाउंट या डिविडेंड यील्ड कम हो सकता है, लेकिन कंपनी डिविडेंड अच्छा दे देती है इसके प्रॉफिट्स पे। और अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर देख सकते हो ये इसका बुक वैल्यू ये एक नेगेटिव है, अगर हमने देखा है वहाँ पर वो बुक वैल्यू काफ़ी कम है। और ये इसके सेल्स ग्रोथ काफ़ी ख़राब है, टेन प्रतिशत के हिसाब से वो सेल्स में ग्रोथ कर रही है, फिर भी ठीक है, लेकिन यहाँ पर नेगेटिव में माना गया है। और यहाँ पर रिटर्न ऑन इक्विटी ये भी दस पॉइंट सिक्स है, टेन पॉइंट सिक्स है लास्ट तीन साल से, ये भी थोड़ा नेगेटिव में है, ठीक है, नेगेटिव यानी थोड़े कम है इसलिए। और यहाँ पर लो है इसका मतलब कम है बस। और अगर हम अर्निंग देखेंगे इसमें अदर इनकम भी कंपनी जनरेट कर रही है, यानी सात सौ अठारह करोड़ का तो अदर इनकम है। और अदर इनकम को नेगेटिव में इसलिए लिया जाता है, देखो अदर इनकम जिस टाइम नहीं हुआ उस वो टाइम पे प्रॉफिट भी ऑटोमेटिकली कम हो जाता है, ठीक है। और अगर हम देखेंगे एशियन पेंट नंबर वन पे है, तो एशियन पेंट का स्टॉक मेरे पास है। बर बर्जर पेंट ये सेकेंड नंबर पे है, तो इसका भी इसका स्टॉक नहीं है मेरे पास, लेकिन ये इसको मैं लेने वाला था, लेकिन ये मुझे अभी हाई पे लग रहा है। Kansai nerolac है, ये अभी अच्छा भाव पे मिल रहा था इसलिए मैंने इसमें एंट्री की है। एक्सो है, फिर इंडिगो पेंट्स है और शालीमार पेंट्स है, ये सारे और उसी के कंपटीशन में है, कंपैरिजन में है, ठीक है। तो सबसे टॉप पे एशियन पेंट है और थर्ड नंबर पे कंसाई है।
और अगर क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे तो देखो 1383 करोड़ यानी 1300-1400 करोड़ के आसपास का 2020 में कंपनी सेल कर रही थी, अभी देखो 2100 करोड़ के ऊपर सेल कर रही है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत अच्छा खासा ग्रो हुआ है सेल्स में 2-3 साल के अंदर। और नेट प्रॉफिट देखेंगे 168 करोड़ से 734 करोड़, तो प्रॉफिट्स में काफ़ी ज़बरदस्त ग्रोथ देखने मिला है। और मोस्ट ऑफ ये अदर इनकम की वजह से, अदर इनकम निकाल दो तो ये प्रॉफिट ऑटोमेटिकली कम नज़र आएगा, क्योंकि पहले देखो प्रॉफिट छोटे-छोटे आपको नज़र आएंगे, तो ये जस्ट अदर इनकम की वजह से प्रॉफिट एकदम काफ़ी ज़बरदस्त नज़र आ रहा है। और अगर हम देखेंगे प्रॉफिट एंड लॉस की बात करेंगे तो देखो, अ, सेल्स जो है कंपनी के यहाँ पर आपको नज़र आएगा, ये जो सेल्स है, अ, यहाँ पर 1300 करोड़ से या 1350 करोड़ से यहाँ पर ये 7500 करोड़ तक पहुँचे हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा ग्रोथ दिया है 2009 से अगर देखा जाए तो। और अगर हम नेट प्रॉफिट देखेंगे 102 करोड़ से यहाँ पर 468 करोड़ तक का नेट प्रॉफिट में ग्रोथ देखने मिला है। तो, अ, यहाँ पर कभी-कभी ज़्यादा भी हुआ है, 902 करोड़ का प्रॉफिट 2016 में किया था, तो कम ज़्यादा कम ज़्यादा प्रॉफिट भी हो रहा है इसका। और अगर हम देखेंगे स्टॉक का रिटर्न्स तो 10 साल से 16% के रिटर्न दे रहा है और 5 साल में 1% का रिटर्न है और 3 साल में माइनस में रिटर्न है इसके और 1 साल में 11% है। तो इसके लॉन्ग टर्म में रिटर्न सिर्फ 10 साल के हिसाब से थोड़े अच्छे हैं सालाना रिटर्न, बाकी इसमें आपको कम नज़र आएंगे और एक साल में अभी थोड़े अच्छे रिटर्न दिए हैं। और बैलेंस शीट देखेंगे तो देखो बैलेंस शीट में आपको नज़र आएगा ये कंपनी जो है अभी फ़िलहाल आपको इसका बोरोइंग नज़र आएगा और टू थ्री ट्वेंटी थ्री और इसका रिजर्व नज़र आएगा five five to three to, यानी 5232 करोड़ का तो कंपनी के पास रिजर्व में पैसा है और 323 करोड़ का तो लोन है। तो लोन अगर देखा जाए रिजर्व के मुकाबले काफ़ी कम है, ठीक है, तो इतना ज़्यादा है नहीं और लोन इजीली कवर हो सकता है, ठीक है। और अगर हम देखेंगे इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे तो देखो मेजॉरिटी शेयर अभी भी प्रमोटर के पास है, लगभग, अ, 75% तक तो प्रमोटर के पास है, फिर फॉरेन के इन्वेस्टर के पास है, फॉरेन के इन्वेस्टर के पास लगभग, अ, सवा चार प्रतिशत है, च-, फोर पॉइंट टू सेवन। और अगर हम देखेंगे डी आई एस के पास लगभग 12% है और पब्लिक के पास लगभग 8-9% तो पब्लिक के पास है शेयर्स। तो देखो सभी ने इसमें इन्वेस्ट किया है, स्टॉक अच्छा है, लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर सोचा जाए तो अच्छा ही स्टॉक लेना चाहिए लॉन्ग टर्म में, और जिसका बिजनेस अच्छा हो, जिसका बिजनेस आपको समझ में आए, ठीक है। तो ये लॉन्ग टर्म के लिए इसमें ये स्टॉक लिया है और इसमें जो भी अपडेट आएगा फ्यूचर में, जो कोई ख़राब चीज़ होगी, कोई अच्छी चीज़ होगी, जो भी रहेगा वो अपडेट मेरे चैनल पे भी आएगा, ज़रूर आएगी, ठीक है। तो और काफ़ी कुछ लॉन्ग टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए, ट्रेडिंग के लिए और पेनी स्टॉक भी लिए हैं, उसके भी वीडियोस मेरे चैनल पे आपको मिल जाएंगे। और टेलीग्राम चैनल पे सबसे पहले अपडेट आ जाता है, किसी भी शेयर का बाय कर रहा हूँ, सेल कर रहा हूँ, जो भी कर रहा हूँ तो सबसे पहले वहीं पर अपडेट आ जाता है, तो वो भी आप ज्वाइन करके रख सकते हो। और वीडियो अच्छा लगा है तो ये चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखो और लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो दोस्तों के साथ और कमेंट भी कर सकते हो। Thank you very much for watching my video. Thank you, bye bye.